Hello and welcome to all of you on GA by Piyush sir YouTube channel, that is the one stop center of GA, GK, GS and current affair news. तो दोस्तों संडे सुबह आठ बज चुके हैं और आपके लिए पूरे सप्ताह का निचोड़ लेकर के आ चुके हैं आपके पीयूष सर। तो फटाफट से जुड़ जाइए उस सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दीजिए दोस्तों, जहां तक भी आपकी रीच है वहां तक पहुंचाइए इस सेशन को ताबड़तोड़ तरीके से। <clears throat> दोस्तों weekly current affairs में केवल वीकली ही नहीं, उस दिन का न्यूज़पेपर भी डिस्कस होता है, तो ये बात जरूर याद रखिएगा। और आजकल न्यूज़पेपर का पैसा मैं आप लोगों का बचा रहा हूं, टाइम भी बचा रहा हूं, क्योंकि सेलेक्टेड न्यूज़ कौन सी जो एग्जाम में आ सकती है उसके लिए मैंने व्हाट्सएप चैनल पे आप लोगों को न्यूज़ देना शुरू किया है। तो मेरे व्हाट्सएप चैनल पे जब आप जाएंगे, ये लिंक से, जो लिंक सामने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में भी होगा, वहां से तो आपको वो न्यूज़पेपर के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो है मिल जाएंगे, जो कि संडे के आज के न्यूज़पेपर के होंगे। चलिए दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। <clears throat> चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डेली न्यूज़ एनालिसिस को, जिसमें रोज ये छः बजे क्लास होती है। डेली ये क्लास होती है दोस्तों, ये क्लास डेली होती रहेगी, डेली यानी कि डेली न्यूज़ वाली और वीकली वाली। इसके अलावा बाकी सारी क्लासेस इस वीक जो है दोस्तों बाधित रहेंगी, है ना। जैसे आरबी सीरीज अब नहीं होगी क्योंकि हो चुकी है, पाँच छः क्लास हो चुकी है, मेरी तबीयत भी नहीं सही है <clears throat> तो दोपहर को एक्चुअली में मेरा सोने का कार्यक्रम होता है, क्योंकि मैं रात भर जाग करके और आप लोगों के लिए करंट अफेयर तैयार करना, सुबह सुबह आप लोगों को प्रोवाइड करना, तो ये सारी चीज़ें हैं। पीडीएफ आपको GA By Piyush Sir Telegram पे मिलेगा। हाँ, गुरुमंत्र बैच की क्लासेस जैसे हैं वैसे ही चल देंगी और, और इसमें एनर्जी और ज़्यादा बढ़ जाएगी क्योंकि एग्जामिनेशन वीक आ चुका है। एग्जामिनेशन वीक में तो आप जानते ही हैं कि पीयूष सर थोड़े से एग्जाम ओरिएंटेड थोड़े से एकदम हो जाते हैं, एग्जाम सेंट्रिक। फिर दो घंटे खड़े हैं पीयूष सर की, तीन घंटे खड़े हैं कि चार घंटे खड़े हैं, ये पता नहीं चलता है। तो गुरुमंत्र बैच में आ, क्योंकि बारह बजे वाली क्लास की वजह से आ, चार बजे वाली क्लास नहीं हो पा रही थी, वो कंटिन्यू हो जाएगी, क्योंकि भाई जब बारह बजे तक मैं, साढ़े ग्यारह बजे तक मैं जागा ही रह जाता था, तो उसके बाद फिर मैं सोता था, तो वो फिर मेरी नींद वैसे भी टुकड़ों में ही होती है, छः घंटे की नींद तो मैं ले ही नहीं पाता हूँ। तो खैर सिक्स पी एम पर जो क्लास करंट अफेयर की है वो भी चलेगी और मैराथन चलाने की इसको जो है आ, कोशिश रहेगी दोस्तों। और क्योंकि एग्जामिनेशन वीक है तो आप लोगों के लिए जो है जान लगा देना है। तो ये फोर पी एम और सिक्स पी एम की क्लास इसमें गुरुमंत्र बैच में होती है। जैसे एस बी आई पी ओ में इसने गजब का अटेम्प्ट दिया है, वैसे ही पैटर्न से चलेंगे। बैंकिंग करंट अफेयर चलेगा सिक्स पी एम पे with banking advance terms postmortem, और फोर पी एम पे बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास चलेगी। मजा आएगा आप लोग को, ठीक है, क्लियर है।
चलिए, ये फरवरी तक जो बैच चल रहा है ये तो फरवरी तक आपको जितना भी आ, <clears throat> क्या कहते हैं आ, फरवरी तक जितने भी बैचेज आएंगे, मतलब जितने भी एग्जाम आएंगे, माफ कीजिएगा, जितने भी एग्जाम आएंगे वो सारे इसमें कवर हो जाएंगे। यहां तक कि 4 पीएम पे बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ाने के बाद यूनाइटेड इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस की भी वैकेंसी आई हुई है, तो उसके लिए मैं आप लोगों के लिए इंश्योरेंस अवेयरनेस भी पढ़ाऊंगा, क्योंकि एलआईसी में भी काम आएगा, एनआईएसीएल में भी काम आएगा, एनआईसीएल में भी काम आएगा। ऐसे बहुत सारे बैच आते रहेंगे दोस्तों, फरवरी के बाद फिर कोई और नया बैच आएगा और ऐसे चीज़ें चलती रहेंगी, अलग अलग एग्जाम के अलग अलग बैचेज आते रहेंगे और आते थे। तो पीछे का और आगे का यानी प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों जो बैचेज हैं वो आपके साथ अटैच हो जाएंगे अगर आप महापैक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। दोस्तों इसकी लास्ट डेट है आज। कुछ लोग कह रहे थे सर क्रिसमस ऑफर क्या है, तो क्रिसमस ऑफर यही है कि महापैक बंद होने वाला है, तो महापैक बंद हो जाएगा। ये आप लोग के आरआरबी के एग्जाम के लिए, अरे आरबीआई असिस्टेंट के और आईडीबीआई के एग्जाम के लिए इसको दोबारा शुरू किया गया था, लेकिन जो है कुछ बच्चों के रिक्वेस्ट पर, लेकिन इसको जो है आ, बंद कर दिया। बंद करने का ये मतलब नहीं है कि महापैक मिलना बंद हो जाएगा। महापैक की जो फैसिलिटी है कि 12 महीने तक फिर आपको कोई बैच नहीं लेना होगा, वो जो है दोस्तों आपको फैसिलिटी लेने का आज आखिरी दिन है, वो मौका है आप लोग को ये मौका भुनाने का, ठीक है, क्लियर है। 12 मंथ की वैलिडिटी वाला महापैक सब्सक्रिप्शन का आज लास्ट डेट है, ओके। तो क्रिसमस ऑफर यही है दोस्तों। दिसंबर मंथली current AFFAIRS की क्लास रोज रात को 9 बजे होती है दोस्तों, और ये क्लास जो है इसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है। अब इसको भी मैं गुरुमंत्र में ही करा दूंगा कंप्लीट इसके आगे से, ओके। तो ये भी क्लास अब नहीं होगी। एसबीआई क्लर्क वाली क्लास 10 बजे निर्जा मैम लेंगी दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से। Game changer batch, general awareness capsule और ये सब यूट्यूब पे बैचेस मेरे अवेलेबल हैं। आइए आज के न्यूज़पेपर को देखते हैं दोस्तों। आज का न्यूज़पेपर संडे का क्या कह रहा है। A new UP under new India respects farmers, ये जो है योगी जी कह रहे हैं। योगी जी किसानों की बात क्यों कर रहे हैं भैया? Chief Minister Yogi Nath on Saturday said the under BJP's double engine government a new uh, UP has emerged. It is a new UP under new India where अच्छा जीडीपी में ये महाराष्ट्र के बाद दूसरे नंबर पे हो गया। इसने गुजरात, ये सब तमिलनाडु, ये सब बड़े बड़े इंडस्ट्रियल को पीछे कर दिया है।
दोस्तों अगर यहाँ पे देखा जाए तो इन्होंने इक्यावन फीट के मूर्ति की स्थापना करी है। इक्यावन फीट की जो मूर्ति है दोस्तों former prime minister Chaudhary Charan Singh ji की है। बेल्लारी ब्लॉक मुरादाबाद में दोस्तों इसका अनावरण किया गया है, क्योंकि जो ट्वेंटी थर्ड DECEMBER है दोस्तों, ट्वेंटी थर्ड DECEMBER फार्मर डे के रूप में मनाया जाता है, किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों बाईस DECEMBER जो है, बाईस DECEMBER ये जो है आपका आ, आ, कहा जाए तो ट्वेंटी टू DECEMBER जो है ये मनाया जाता है मैथमेटिक्स डे। स्वामी रामानुजन जी का बर्थडे था इस दिन, आ, विंटर सोलेस्टाइस डे भी था, है ना। विंटर सोलेस्टाइस मतलब यहाँ पे सबसे बड़ी रात और दूसरी तरफ सबसे बड़ा दिन, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आज चौबीस DECEMBER है, आज कंज्यूमर राइट्स डे है। कल पच्चीस DECEMBER होगा, कल गुड गवर्नेंस डे, अटल जी का बर्थडे। उसके बाद दोस्तों छब्बीस DECEMBER आएगा जो कि साहेबजादा दिवस होगा, जब गुरु गोविंद सिंह जी के दो साहेबजादों को, जोरावर सिंह को और इन लोगों को दोस्तों चुनवा दिया था मुगल आक्रांताओं ने, दीवार में जिंदा उन बच्चों को, उन साहेबजादों को चुनवा दिया था, चार बच्चों में से दो बच्चों को। गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के दसवें गुरु हैं दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह जी। दोस्तों जयंत जरांगे पाटिल का नाम भी आपके एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि मराठा आरक्षण का ये फेस है और ये आंदोलन कर रहे हैं और हंगर स्ट्राइक पे जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं किसी एग्जाम में अभी शायद लास्ट मंथ पूछा भी था, तो ये बात याद रखिएगा दोस्तों। Manoj, pro quota activist Manoj Jarange Patil, Manoj Jarange Patil इनका नाम है, ओके। ये सब कुछ फोटोग्राफ मैंने आप लोगों को टेलीग्राम अरे अपने व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया है, अपने व्हाट्सएप चैनल पे दे दिया है दोस्तों, ओके, क्लियर है दोस्तों। विवेक बिंद्रा जी का बुरा दिन शुरू हुआ छह DECEMBER को। छह DECEMBER को कोई ऐसा है जो विवेक बिंद्रा जी को नहीं जानता हो तो बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, बड़ा बिजनेस डॉट कॉम नाम से कंपनी चलाते हैं, बड़े-बड़े कंपनियों के मैनेजमेंट को मोटिवेट करके आते हैं, यूनियन और मैनेजमेंट का जो डिस्प्यूट सॉल्व करा देते हैं, और इनके बहुत सारे वीडियोस वायरल होते हैं, बहुत एनालिसिस करते हैं। लेकिन ये दोस्तों फंस गए कि ये एक एमबीबीएस डॉक्टर कहाँ से, श्रीलंका से है। श्रीलंका को उसको कोई मान्यता नहीं मिलती, ऐसे ही पैसे दे करके ले लिए। खैर वो तो कोई बात नहीं, डॉक्टर लिखा लिखने लगे ये अपना, ये पीएचडी वाले डॉक्टर नहीं है, एमबीबीएस वाले हैं, और वो भी फर्जी इस श्रीलंका, श्रीलंका के। खैर ये भी कोई बात नहीं है। छह DECEMBER को इनकी शादी हुई।
इकतालीस साल की उम्र है इनकी, इनकी शादी हुई। ये संदीप माहेश्वरी जी अपना एक कोई प्रोग्राम चलाते हैं, जो वो भी बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं। उन्होंने दोस्तों जो है उनके यहाँ कुछ बच्चे आते हैं, जो बहुत सारे बच्चे बैठे रहते हैं, उनमें से कहा सर हमारे साथ तो फ्रॉड हुआ, हम ऐसे आपके यहाँ जैसे बिजनेस सीखने आ रहे हैं, उसके लिए हमने लाखों रुपए दिए किसी को, और वो हमें दस दिन का एमबीए कराते थे और फिर कहते थे कि पैसा चाहिए तुमको तो दूसरे को भी बेचो। मतलब मैं पैसा वापस मांगता था कि भाई, वो बोलते थे कि दस लाख रुपए अगर आप महीने आप नहीं कमाओगे इस कोर्स के बाद तो हम आपको पैसा वापस कर देंगे। तो उन लोगों को जिनको नहीं समझ में आया वो लोग पैसे वापस मांगने लगे, तो कहने आप दूसरे लोगों को लेके आओ तब तुम्हारा पैसा वापस करेंगे। यानी जिस चीज से हम सेटिस्फाइड नहीं है वो चीज के लिए हम दूसरों को, अपने लोगों को सेटिस्फाइड करें कि भैया इनका जो है कोर्स ले लो तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। मतलब एक तरीके से नेटवर्क मार्केटिंग वाला एमएलएम वाला चक्कर। तो दोस्तों जो है उस समय तो विवेक बिंद्रा का नाम इन्होंने नहीं लिया था पहले वीडियो में, लेकिन विवेक बिंद्रा के चोर की दाढ़ी में तिनका वो जो है, तो खैर ये इशू आप लोग जानते होंगे, वो उन्होंने उनको धमकी दी और रिएक्ट किया, फिर ये वीडियो का वॉर चल रहा है। खैर लेकिन मुझे लगा संदीप माहेश्वरी जी इनका दिन खराब किए, लेकिन इनका ग्रह नक्षत्र खराब हुआ जिस दिन इनकी शादी हुई होगी तभी, उसके बाद नहीं तो संदीप माहेश्वरी के दिमाग में कहां से आएगा या उस लड़कों के दिमाग में कहां से आएगा। तो ये सब ग्रह नक्षत्र का खेल है। छह DECEMBER को इनकी शादी हुई बेचारे की, और ये जो है सात DECEMBER को एनिमल मूवी देख के आए और आकर के अपनी बीवी को बहुत पीटा। और एक ही दिन पुरानी बीवी थी, एक दिन पुरानी तो आदमी बाइक वाइक को भी अच्छे से रखता है, स्क्रैच स्क्रैच ना आए, लेकिन जो है बहुत स्क्रैच आए, पूरे शरीर भर में स्क्रैच आए, कान का पर्दा फट गया उस वाइफ का, इनकी वाइफ का। और फिर उसके भाई ने जो है वो उसका इलाज विलाज भी चल रहा है बेचारी का अस्पताल में, वो रणबीर कपूर बन गई एनिमल मूवी का। तो विवेक बिंद्रा जी जो है के खिलाफ जो है उसने केस किया है नोएडा में। एक दिन पुरानी बीबी ने विवेक बिंद्रा बहुत ज्यादा एक्साइटेड है, बाउंस बैक हो जाते हैं, इतना एक्साइटमेंट रहता है कि आदमी जो है यार क्या करेगा। तो यही सब हो गया दोस्तों, गलती से हो गया। तो खैर एक न्यूज़ में ऐसे ही जो है आप लोगों के लिए मज़ेदार लेके आ जाता हूँ, वरना बाकी सारी न्यूज़ मेरी सीरियस होती है। कल मैंने करवा चौथ की न्यूज़ बताई थी, आज मैंने आप लोगों को विवेक बिंद्रा जी का जो है कि न्यूज़ बता दी है ना, ठीक है, क्लियर है।
उज्जवल आनंद कह रहे हैं एक थप्पड़ पड़े सर, उसका पहला इनकी वाइफ पचास परसेंट प्रॉपर्टी ले लेगी। अबे पचास परसेंट कहाँ से ले लेगी, दूसरी वाइफ है, पच्चीस ही परसेंट ले पाएगी ना, वो भी एक दिन की वाइफ को बहुत ज्यादा कुछ नहीं मिलता है, वो भी दूसरी वाइफ, पहले तो लीगल ही नहीं होगा। ये विवेक बिंद्रा जो है कि हिंदू है। दोस्तों इसके बाद देखिए तो मोहम्मद मोइजू, ये देखिए कि इंटरनेशनल रिलेशनशिप से जुड़ा हुआ आर्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंटरनेशनल रिलेशनशिप से जुड़ा हुआ आर्टिकल है। मोहम्मद मोइजू जो है ये इंडिया का विरोध करके ही मालदीव के वहाँ के हेड बने, अभी चुनाव जीते हैं। अब देखो इलेक्शन अपनी जगह है, पॉलिटिक्स अपनी जगह है। अब देखो भाई चीन के ये समर्थन से भारत के विरोध में इंडिया गो बैक का नारा लगा के बने, इब्राहिम सोले को हराया। अब इनके बीच में मोदी जी के बीच में सीओपी 28 दुबई में बात हुई, अब उसका पूरा आर्टिकल यहाँ पे बताया, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों जो है यहाँ पे आगे बढ़िए तो एयर इंडिया की first wide body A three fifty nine hundred जो है दिल्ली में लैंड कर गई है। Air India first wide body A three fifty nine hundred aircraft sporting new brand livery arrived here from Airbus Toulouse facility in France. तो दोस्तों आपको पता है कि फ्रांस से करीब 220 या करीब 250 एयरबस का ऑर्डर दिया था एयर इंडिया ने। अब आप कहोगे सर फ्रांस का एयरबस कहाँ है? एयरबस तो स्पेन का है सर, जो C two nine five aircraft बना रहा है बड़ोदरा में टाटा के साथ मिलके। तो अगर लड़ाकू विमान का एयरबस पूछेगा तो वो आपका स्पेन वाला है, और अगर जो है ये पूछेगा कि ये जो हवाई जहाज है ये सिविल एविएशन वाला, ये एयरबस का डील कहाँ से हुआ, तो इंडिगो ने भी ऑर्डर दिया है इसको और एयर इंडिया ने भी दिया। ये फ्रांस का एयरबस है, ये फ्रांस का एयरबस है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों खेलो इंडिया पैरा गेम्स में पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? खेलो इंडिया पैरा गेम दोस्तों, पैरा गेम पहली बार हुआ है। पैरा गेम जो है वो दिव्यांग लोगों का होता है और पैरा गेम्स भी नए नए एथलीट्स आगे आए हैं और मेडल्स देखो अब की बार 100 से ज़्यादा मेडल आए हैं। 107 एशियन गेम्स में, 111 करीब एशियन पैरा गेम्स में आए हांगझाऊ चाइना में। तो पैरा गेम्स को भी खेलो इंडिया का पार्ट बना के नए टैलेंट्स उभारने के लिए गेम पहली बार दिल्ली में आयोजित किया गया। और चिड़िया गौरैया जो है उज्ज्वला नाम की स्पैरो को जो है इसका मस्कट यानी शुभंकर बनाया गया था। अब दोस्तों ये जो है इसमें कौन सा स्टेट टॉप पे रहा है, तो दोस्तों जो है पैरा गेम का जो है यहाँ पे टॉप पे रहा है हरियाणा। पैरा गेम में दोस्तों कौन टॉप पे रहा है? हरियाणा टॉप पे रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। यूथ गेम दोस्तों जो है मध्य प्रदेश में हुआ था, पांचवा एडिशन, उसमें जो है महाराष्ट्र ने टॉप किया। सैंतीसवां नेशनल गेम गोवा में हुआ था, उसमें भी महाराष्ट्र ने टॉप किया, ठीक है। तो वैसे तो हर गेम में हरियाणा ही टॉप करता है, लेकिन इस बार केवल पैरा गेम में हरियाणा टॉप किया, बाकी दोनों में तो महाराष्ट्र टॉप किया। यूनिवर्सिटी गेम में पंजाब यूनिवर्सिटी टॉप करी है, तो भैया वो भी एक हरियाणा के ही लोगों का इफेक्ट मान सकते हो, पंजाब यूनिवर्सिटी। मौलाना अबुल कलाम ट्रॉफी किसने जीती है खेल पुरस्कारों में? तो वो भी दोस्तों गुरु नानक यूनिवर्सिटी ने जीती है। ओके, तो उधर के यूनिवर्सिटीज भी इस पे बहुत काम करते हैं। 40 गोल्ड दोस्तों, 39 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज मेडल, टो, टोटल 105 मेडल जीते। यूपी यहां भी दूसरे नंबर पे आ गया। यूपी देखो अभी आंध्र प्रदेश ने जो रैंक वो करी है, आ, क्या कहते हैं, आ, किसी रैंकिंग में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है, यूपी नंबर दो पे है, शायद एग्रीकल्चर मार्केटिंग में। और जीडीपी में भी देखो तो महाराष्ट्र नंबर वन पे, यूपी नंबर दो पे। यूपी बहुत सारी चीजों में इस समय नंबर दो पे कट टू कट चल रहा है, और ज्यादा नहीं, दो तीन साल चार साल अगर दे दिए ना योगी जी ढंग से तो नंबर वन पे भी आ जाएगा। तो दोस्तों जो है यहाँ पे यूपी जो है सेकंड नंबर पे यहाँ पे भी दिख रहा है। ओके, क्लियर है। तमिलनाडु तीसरे पोजीशन पे, तो बहुत सारी चीजों में। ओके दोस्तों, अवार्ड्स एंड ऑनर्स की बात करते हैं तो आ, इस बार का हॉकी फेडरेशन ने एफआईएच का हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड में है, जहां इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर है, इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर है, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का हेडक्वार्टर है, जिसके वाइस प्रेसिडेंट विश्वनाथन आनंद है। तो ये हॉकी फेडरेशन का भी दोस्तों एनुअल अवार्ड होता है, जिसमें कि हर तरीके के खिलाड़ियों को अवार्ड दिया जाता है दुनिया भर के, केवल इंडिया के नहीं, दुनिया भर के। तो दोस्तों यहाँ पे जो है women goalkeeper of the year का अवार्ड सविता पुनिया को मिला है, जो कि महिला हॉकी टीम की कैप्टन भी है। महिला हॉकी टीम की क्या है दोस्तों, कैप्टन भी है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, सविता पुनिया। अच्छा, इनके ये लोगों के इस पे उड़ीसा क्यों लिखा रहता है, उड़ीसा क्यों लिखा रहता है दोस्तों? तो आप देखो तो चाहे महिला टीम हो हॉकी की या पुरुष की टीम हो, उसको जो स्पॉन्सर किया है वो उड़ीसा ने ही स्पॉन्सर किया है, दस साल के लिए स्पॉन्सर किया हुआ है। ओके, अच्छा दोस्तों, पुरुषों में क्या किसी ने जो है कि चमत्कार किया है? तो हाँ, मिडफील्डर हार्दिक सिंह को जो है यहां पे अवार्ड मिला है प्लेयर ऑफ द ईयर का। इंडियन हॉकी टीम के हार्दिक सिंह को यहां पे सम्मानित किया गया पुरुषों में। ओके, हार्दिक का इस साल का ये दूसरा बड़ा पुरस्कार है क्योंकि इन्हें प्लेयर ऑफ द ईयर 2022 के लिए hockey India Balbir Singh senior award से भी सम्मानित किया गया था। दोस्तों बलबीर सिंह सीनियर जो है, जैसे मेजर ध्यानचंद जी ने 1928, 32 और 36 वाला गोल्ड मेडल दिलाया था ओलंपिक का, वैसे जो है बलबीर सिंह सीनियर ने भी दिलाया था। करीब मुझे लगता है वो उन्होंने दिलवाया था 48, 52 और 56 वाला। तो ये भी तीन ओलंपिक में गोल्ड मेडल दिला चुके हैं हॉकी में। बलबीर सिंह सीनियर जी के नाम से जो है चंडीगढ़ का शायद स्टेडियम का नाम भी रखा गया था, हॉकी स्टेडियम का। बलबीर सिंह सीनियर जो है इनका भी निधन हुआ, ठीक है। और मेजर ध्यानचंद जी के को तो हॉकी का जादूगर कहते ही हैं, उनके नाम से खेल रत्न अवार्ड दिया जाता है। उनके बर्थडे पर 29 अगस्त को स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है और उन्हीं के नाम से सबसे बड़ा खेल रत्न अवार्ड है जो इस बार दो लोगों को दिया गया। बैडमिंटन के मेंस डबल के दोनों खिलाड़ी सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी दोनों लोगों को मिला, जिसमें सात्विक साईराज ने 565 किलोमीटर पर आवर का स्मैश करके एक रिकॉर्ड भी बनाया था। कोई 300-400 किलोमीटर से ज्यादा का जो है स्मैश नहीं कर पाता है। उन्होंने पाँच सौ पैंसठ, five hundred sixty five kilometre per hour की स्पीड से स्मैश किया था, सामने वाले को दिखाई नहीं दिया होगा। दोस्तों children of nobody, childrens of nobody film को कोलकाता फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड दिया गया, सम्मानित किया गया। जैसे गोवा में international film festival of India हुआ था फिफ्टी फोर्थ वाला, उसमें गोल्डन पीकॉक अवार्ड में 40 लाख का अवार्ड मिला था दोस्तों, 40 लाख पुरस्कार के रूप में मिले थे जर्मनी की एंडलेस बॉर्डर को, ठीक है। तो दोस्तों जो है यहाँ पे देखा जाए twenty ninth Kolkata international film festival में चिल्ड्रंस ऑफ नोबडी को अवार्ड मिला। किस देश की फिल्म है? तो ये दोस्तों इसराइल की फिल्म है। ओटीटी वाले में आईएफएफआई में दोस्तों गोवा में जो हुआ था फिफ्टी फोर्थ वाला, ओटीटी में पंचायत 2 को अवार्ड मिला था। किसको मिला था? पंचायत 2 को अवार्ड मिला था, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। Best director award Carlos Daniel Melav को मिला है। अर्जुन दत्ता के चलचित्रो एखोन ने स्पेशल ज्यूरी अवार्ड जीता है, ठीक है। निर्देशक जोड़ी शर्मिष्ठा मैडी और राजदीप पाल की मोन पोंटोगो को बंगाली पेनोरमा कैटेगरी में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। बेस्ट फिल्म को रॉयल बंगाल टाइगर ट्रॉफी के पुरस्कार के रूप में इक्यावन लाख रुपए दिए गए। भैया international film festival of India से तो ज्यादा कोलकाता वाले दे रहे हैं।
दोस्तों रिसेंट के अवार्ड्स की बात करें तो यूनाइटेड नेशन के हेड रहे हैं बान की मून, एंटोनियो गुटेरस साहब के पहले। इनको Diwali power of one award दिया गया, Diwali power of one award. International gender equality prize जो है फिनलैंड के द्वारा अफगानिस्तान की एनजीओ को दिया गया है। Padmapati life time achievement award Ajanta Ellora film festival में वेटरन जावेद अख्तर जी, जो कि भैया पिक्चर इक्चर लिखते थे, अभी गाने वाने लिखते हैं और बहुत बड़े राइटर हैं दोस्तों, कवि हैं, उनको मिला है। International anti corruption champion by US government का अवार्ड निखिल डे को दिया गया। किसको दिया गया है? निखिल डे को दिया गया। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों? अगर हम लोग बात करें तो इस बार का सखारोव प्राइज महसा अमीनी को दिया गया मरणोपरांत, और नोबेल पीस प्राइज और प्रेस फ्रीडम प्राइज दो पुरस्कार मिले हैं नरगिस मोहम्मदी को, जो कि उसी महसा अमीनी के मरने के बाद आंदोलन की थी हिजाब के विरोध में। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों? इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के अहिंसक समाधान के लिए इजराइल और अरब दुनिया के युवाओं और लोगों को एक साथ लाने के प्रयासों के लिए किसे इंदिरा गांधी पीस प्राइज से सम्मानित किया गया? तो अली अबू अव्वाद और डेनियल बेरेन बोइम को इंदिरा गांधी पीस अवार्ड दिया गया है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है तो दोस्तों? इन्होंने इजराइल और ये अरब देशों के वो, अच्छा इजराइल और अरब देशों का युद्ध कब हुआ था, एक बार ये भी क्वेश्चन आया था, इजराइल अरब वॉर, ऐसा क्वेश्चन आया था कि इजराइल ने किनके साथ युद्ध लड़ा था, अरब वॉर, ये जो है मैं आप लोग को पढ़ाया भी था। दोस्तों भारत ने किस राज्य में बिजली आपूर्ति की गुणवत्ता, दक्षता और विश्वसनीयता में सुधार के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक से 200 मिलियन अरब डॉलर के लोन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये उत्तराखंड के लिए किया गया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक भारत के हर राज्य को किसी न किसी बात के लिए लोन देता ही रहता है। किस राज्य को किस लिए लोन दे रहा है, कितने का लोन दे रहा है, ये भी आपको याद रखना होगा।
ठीक है, जैसे यहाँ पे आप देखिए तो बिजली के लिए, पावर सप्लाई के लिए उत्तराखंड को 200 मिलियन डॉलर का लोन दिया गया है। अगर देखिए तो मध्य प्रदेश को रोड के लिए दिया गया 175 मिलियन का, अहमदाबाद को पेरी अर्बन एरियाज के डेवलपमेंट के लिए 181 मिलियन का, मेघालय को चाइल्डहुड डेवलपमेंट के लिए 40.5 मिलियन यूएस डॉलर, राजस्थान को अर्बन सर्विसेज इन्हेंस करने के लिए 200 मिलियन डॉलर, हिमाचल प्रदेश को हॉर्टिकल्चर के लिए 130 मिलियन और बिहार को स्टेट हाईवेज के लिए 295 मिलियन डॉलर का लोन दिया गया है। दोस्तों, राष्ट्रीय महिला आयोग की पूर्व अध्यक्ष पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर वी मोहिनी गिरी का हाल ही में निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था? इन्हें 2007 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। 1971 के इंडिया पाक युद्ध के बाद इन्होंने 1972 में वॉर विडोज एसोसिएशन की शुरुआत करी। दोस्तों दोस्तों अगर रिसेंट के अपॉइंटमेंट की अगर हम लोग बात करें तो फिक्की के नए प्रेसिडेंट अनीश शाह बने हैं, अनीश शाह। और बीबीसी बोर्ड के हेड, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के हेड बने समीर शाह। देखिए यहाँ पे अनीश शाह है ऊपर और नीचे समीर शाह है, ऊपर अनीश शाह नीचे समीर शाह। आजकल जय शाह, अमित शाह, बहुत सारे शाह लोगों का जमाना है। दोस्तों राज्य में टूरिज्म को बूस्ट करने के लिए त्रिपुरा का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? उसी व्यक्ति को बनाया गया है जो लक्स कोजी का ब्रांड एम्बेसडर है, उसी को बनाया गया जो अभी अभी रिसेंट में वेस्ट बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर बने, उन्हीं को बनाया गया दोस्तों जो बंधन बैंक के जो है ब्रांड एम्बेसडर, जहां ट्रस्ट वहां बंधन। तो दोस्तों वो है दादा सौरभ गांगुली, पूर्व बीसीसीआई अध्यक्ष सौरभ गांगुली। इनके हाथ में देखिए काली जी के मंदिर इनको भेंट किया जा रहा है, काली काली जय काली कलकत्ते वाली, तेरा वचन न जाए खाली। तो काली जी दोस्तों जो है, मुझे तो वही मंदिर लग रहा है जहां तक मुझे जो है समझ में आ रहा है, बाकी हो सकता है त्रिपुरा का कोई मंदिर हो। तो दोस्तों यहाँ पे प्राचीन त्रिपुरा सुंदरी मंदिर, उज्जयंता महल, नीर महल, जल महल, ऊनाकोटी जैसे पर्यटन स्थल हैं। ऊनाकोटी को तो दोस्तों अभी यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट में घोषित किया गया। आप बताइए ऊनाकोटी में ऐसा खास क्या है, और ये बताइए ऊनाकोटी के अलावा गुजरात के दो किन शहरों को, किन स्थलों को टेंटेटिव लिस्ट अस्थायी सूची में किया है, बताइए।
दोस्तों रिसेंट में अगर देखा जाए ब्रांड एम्बेसडर की तो यूपीआई के सेफ्टी एम्बेसडर भोला और चतुर के नाम से पंकज त्रिपाठी कालीन भैया बने हैं। MS Dhoni State Bank of India के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। R Madhavan ji health insurance company Echo health insurance की ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। ओके दोस्तों, बैंकों के ब्रांड एम्बेसडर्स की और इंश्योरेंस सेक्टर के ब्रांड एम्बेसडर्स की से हम लोग ने बात करी, तो आइए बीएफएसआई सेक्टर्स के कुछ current affairs को देखते हैं। मोढेरा और वडनगर, बिल्कुल सही कहा श्रीवानी ने, बिल्कुल सही कहा। मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है वो भी सोलर सिटी भी बना था और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वाला, और वडनगर जहां जैनियों का है, जहां मोदी जी का जन्मस्थल है, उसे भी यूनेस्को ने अपनी टेंटेटिव लिस्ट में घोषित किया है। <coughs> दोस्तों अभी असम का जो दाईचोम है वो भारत की तरफ से प्रविष्टि के लिए भेजा गया यूनेस्को में, असम का जो दाईचोम है। रिलायंस इंडस्ट्री ने रिलायंस इंडस्ट्री द्वारा शुरू की गई कॉम्प्रेस्ड बायोगैस प्रोजेक्ट के लिए दोस्तों किस बैंक के साथ टाई अप किया है? तो रिलायंस इंडस्ट्री ने टाई अप किया है डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर के साथ। कॉम्प्रेस्ड बायोगैस प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने के लिए रिलायंस इंडस्ट्री डीबीएस बैंक का सहारा ले रही है। इनका लक्ष्य अगले पांच साल में हंड्रेड ऐसे प्लांट लगाने का। रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है दोस्तों, Reliance Industries setting a world class biogas facility at multiple location in Uttar Pradesh by using surplus agro residue and organic waste. दोस्तों जो भी कचरा होता है, ऑर्गेनिक कचरा या जो एग्रीकल्चर कचरा होता है, उसी से दोस्तों इसको, इस बायोगैस को डेवलप किया जाता है। रिलायंस जियो बीपी के नाम से द्वारा ये जो है बायोगैस डिस्पेंसिंग स्टेशनों के नेटवर्क से जुड़ेंगे। बाराबंकी में दोस्तों एक प्लांट लगाया गया है बहुत बड़ा रिलायंस के द्वारा। डीबीएस बैंक के साथ टाई अप किया इन्होंने, 1968 में आई थी। सिंगापुर इसका हेडक्वार्टर है, चेयरमैन है पीटर सा, इंडिया में सीईओ है Piyush Gupta. DBS bank India के सीईओ हैं सुरजीत सोम और सीईओ हैं सिंगापुर में पीयूष गुप्ता। डीबीएस बैंक ने मैप्ट्रेस्को के साथ ईबीएल लॉन्च किया था। दोस्तों ईबीएल का फुल फॉर्म बता दीजिए आप लोग। मैप्ट्रेस्को का कंसाइनमेंट जा रहा था तो इलेक्ट्रॉनिक दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक बिल ऑफ लैडिंग जो है लॉन्च करी थी उनको, इलेक्ट्रॉनिक यानी कि पेपरलेस डिजिटल जो है कि ईबीएल मिल गया पहली बार किसी बैंक ने ये काम किया। निम्नलिखित में से किस हाउसिंग फाइनेंस कंपनी ने यूके के development finance institution British International Investment से ऋण फाइनेंस में, डेप्ट फाइनेंस में 120 करोड़ रुपए प्राप्त किए हैं? तो दोस्तों जो है ये आपको बताना है। सेवा गृह ऋण फाइनेंस सितारा। दोस्तों कुछ लोग जो है कह रहे हैं सर आप जो है साढ़े ग्यारह बारह बजे वाली क्लास क्यों छोड़ रहे हैं। देखो मेरा मूड उस समय सही रहता नहीं है क्योंकि मेरी नींद नहीं पूरी होती है। मैं जैसे रात भर जागा, सुबह लेक्चर लिया, अब मुझे ये टेंशन रहता है साढ़े ग्यारह बजे लेक्चर है, तो अब उस चक्कर में ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे लेक्चर है तो मैं उसको बनाता हूँ दो तीन घंटा पहले से, तो सोता नहीं हूँ। अब मैं ऐसे क्या करता हूँ कि मैं लेक्चर के बाद सो जाता हूँ, तो मैं नींद पूरी करता हूँ कम से कम छः घंटे की। अब उस चक्कर में चिड़चिड़ापन हो जाता है, उसमें कोई पॉजिटिव वाइब्स हमको नहीं आता है ग्यारह बारह बजे ले लेक्चर में। तो एक तो तुम लोग भी संख्या में बहुत कम रहते हो क्योंकि तुम लोग कहीं मैथ रीजनिंग और कहीं और चिल्लर टाइप के लोग आ जाते हैं उसमें, तो मेरा मूड जो है वैसे ही एक तो नींद नहीं पूरी हुई है, चिड़चिड़ापन है, और उसके बाद मुझ और एक और दिक्कत हो रही है कि उसकी वजह से अब उसके बाद मैं सो रहा हूँ तो मेरी नींद, अब मुझे चार बजे का लेक्चर लेना है लेकिन मैं उठ ही नहीं पा रहा हूँ, इस वजह से बारह बजे के लेक्चर की वजह से चार बजे वाला गेम चेंजर बैच मेरा डिस्टर्ब हो रहा था। तो दो कई दिन हो गए, तीन चार दिन से जब से बारह बजे की ये क्लास चली, चार बजे वाली क्लास नहीं हो पा रही थी। और ये हमेशा होता है कि जब बारह बजे वाली क्लास होगी तो चार बजे वाली नहीं होगी, चार बजे वाली होगी तो बारह बजे वाली नहीं होगी। तो अब चार बजे वाली तो अपनी गुरुमंत्र बैच का बैच की क्लास है, तो वो डिस्टर्ब हो रहा था। सिक्स पी एम वाला तो हो रहा था, फोर पी एम वाला नहीं हो रहा था। तो इस सब चीज़ों को, सभी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मैंने जो है बारह बजे वाली क्लास जो है बंद कर दी है। मैंने कहा कि नहीं भैया, डेली और वीकली पढ़ो, बाकी गुरुमंत्र में हम लोग एनर्जी लगाएंगे पूरी, क्योंकि ये एग्जामिनेशन वीक है, तो वो एनर्जी जो है मैं बचा करके गुरुमंत्र में लगाऊंगा। और जो चीज़ें मैं आप लोग को डिलीवर कर रहा था यूट्यूब पे, वो सब चीज़ गुरुमंत्र बैच में डिलीवर कर दूंगा, क्योंकि वहां तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वहां तो मैंने पैसे लिए हैं, तो वहां तो मेरी जिम्मेदारी है। अब वहां अन्याय हो रहा था और यहां मजा भी नहीं आ रहा था बारह बजे वाले में। बारह बजे वाले में पढ़ाने के बाद और मूड मेरा खराब हो जा रहा था, बल्कि अच्छा होने की जगह। तो इसलिए जो है मैंने ये फैसला किया है आ, कि मैं गुरुमंत्र बैच में इस वीक को पूरा डेडिकेट करूंगा। बाकी daily current affairs आपका वैसे ही चलता रहेगा, वो तो कभी नहीं रुकने वाली प्रक्रिया है।
तो दोस्तों जो है यहाँ पे देखिए तो ब्रिटिश इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट से भी पैसे मिल रहे भाई। अभी देखो जर्मनी के केएफडब्ल्यू बैंक से पैसे मिलने लगे, ब्रिटिश इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट से पैसे मिलने लगे, तो ये सारी चीजें। और आज देखिए आप लोग का महापैक का भी लास्ट डेट है, महापैक सब्सक्रिप्शन का भी लास्ट डेट है, क्योंकि मैंने इसको बस वापस से आप ही लोग के रिक्वेस्ट पे शुरू किया था, वो भी केवल RBI असिस्टेंट वालों को लिए कि आईडीबीआई वालों के लिए कि तुम लोग ले लो। दोस्तों IDFC first bank LIC card और किस कंपनी ने देश की गतिशील वित्तीय जरूरतों को पूरा करने के लिए एक विशेष को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए साझेदारी की है? हाँ, मेरी सारी क्लासेस ऐप पे होगी, चाहे दिसंबर मंथली हो चाहे आरबीआई करंट अफेयर हो, ये सब मैं गुरु मंत्र में इस वीक में कवर करा दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। बैंकिंग और आरबीआई दोनों करंट अफेयर कंप्लीट करा दूंगा उसमें, ओके। और दिसंबर मंथली भी करा दूंगा, ऐसा कर लूंगा कि उसी में दिसंबर मंथली और ये करके कंप्लीट करा दूंगा, टें-, टेंशन मत लो, बाकी मैं सारा चीज करा दूंगा। दोस्तों मास्टर कार्ड, एलआईसी कार्ड और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का आपस में टाई अप हुआ है। मास्टर कार्ड का लोगो रेड और येलो कलर का होता है। मास्टर कार्ड ने प्राइसलेस लॉन्च किया। Master card ICC, cricket world cup का दोस्तों ये ग्लोबल स्पॉन्सर रहा है। एलआईसी क्लासिक और एलआईसी सेलेक्ट क्रेडिट कार्ड देश भर में 27 करोड़ से अधिक पॉलिसी धारकों को प्रत्येक एलआईसी बीमा प्रीमियम पेमेंट पर रिवार्ड पॉइंट के रूप में बचत करने देगा। Bank of India launch Nari Shakti saving account. IDFC first bank launch youth centric first swipe credit card in partnership with Mastercard. LIC introduces new whole life insurance policy Jeevan Utsav. SEBI ने दोस्तों अभी अनवेल किया है investor risk reduction access platform. और फेडरल बैंक ने यूपीआई लाइट लॉन्च किया है। क्या लॉन्च किया है? यूपीआई लाइट लॉन्च किया है। ओके, क्लियर है। मास्टर कार्ड इंडिया के हेड रजनीश कुमार है। मिताली बिल्कुल सही कह रही हो तुम, बिल्कुल। श्रीवानी जी ये क्वेश्चन मास्टर कार्ड के लोगों का कलर पूछा था एसबीआई पीओ मेंस में और मैंने आपको सिलॉक से पढ़ाया था, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है, इकोनॉमिक ग्रोथ है, वो 6% से 6.3% से बढ़ा के कितने परसेंट कर दिया है? तो 6.3 से बढ़ा के 6.7% कर दिया है, ठीक है। 6.3% से बढ़ा के कितना कर दिया है? 6.7% कर दिया है।
दोस्तों छह क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हैं जिसमें से हमारी इकरा भी दोस्तों यहाँ पे है। यहाँ एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 6.7 कर दिया, कोटक महिंद्रा बैंक ने 6.8 कर दिया, सिटी ग्रुप ने 6.7 कर दिया, डीबीएस ने 6.8 कर दिया, एडीबी ने दोनों साल के लिए 6.7 कर दिया, आरबीआई ने 7% कर दिया है। आरबीआई वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो देख रहे हो सब वही 7% के लमसम पहुंच गए हैं, सब 7% के लमसम पहुंच गए। कोई 6.8 है, कोई 6.7 है, कोई 7 है, यही चल रहा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन द्वारा जलवायु रिपोर्टिंग में वित्तीय संस्थानों के लिए जलवायु मूल्यांकन पुरस्कारों में किस बैंक को शीर्ष प्रदर्शनकर्ता के रूप में मान्यता दी गई? Which bank has recognized as the top performer of the 2023 Climate Access Assessment for Financial Institution Award? Saifee Award में दोस्तों जो है climate reporting by International Finance Corporation ये किसको दिएगा? फेडरल बैंक। अच्छा, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन देगा तो फेडरल बैंक को ही देगा यार, पैसा उसने उसमें लगाया है। आईएफसी जो है वो वर्ल्ड बैंक की इन्वेस्टमेंट शाखा है आईएफसी, और वो फेडरल बैंक में पैसा लगाई है तो फेडरल बैंक को ही अवार्ड देगी और किसको देगी? इसमें भी देखिए पार्शियलिटी हो गया है। Highest climate loan amount reported और most green house gas mitigation category, ये दोनों अवार्ड फेडरल बैंक को दिया गया है। और दोस्तों ग्रीन हाउसिंग के लिए ही तो आईएफसी जो लोगों को फाइनेंस करता है, एचडीएफसी को भी किया था इसने, पिछले साल की बात बता रहा हूं। कौन सा बैंक अहमदाबाद के कैनपैक ट्रेड्स प्राइवेट लिमिटेड में 49.4, 49.99 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है? तो ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है जो अहमदाबाद के कैनपैक ट्रेड प्राइवेट लिमिटेड में 49.99 करोड़ रुपए निवेश करने जा रहा है, 6.35% की हिस्सेदारी लेने जा रहा है। दोस्तों ये कंपनी करती क्या है? The company provides paper based packaging solution such and such as folding cartoons. अब इसको कर्टन्स बोलते हैं लेकिन हम लोग कार्टून बोलते हैं अरे बचपन से, लेकिन एक्चुअली में कर्टन बोलते हैं इसको। तो लेकिन कर्टन कोई बोल दे तो ला ही नहीं पाएंगे हम लोग, कहे भैया बोल क्या रहे हो। तो दोस्तों corrugated carton, flexible packaging, paper bag, luxury boxes, ये सब दोस्तों जो है बनाती है। ओके, पेपरलेस जो है यानी काम क-, ये एक तरीके से देखो तो कागज आधारित चीजें बना रही है, प्लास्टिक का एक तरीके से इन्वायरमेंट फ्रेंडली काम है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट है इनका।
दोस्तों यूपीआई लेन देन मात्रा के संदर्भ में किसकी चक, जो है ब्याज वृद्धि दर जो है वो 92 करोड़ से बढ़कर 8,375 करोड़ हो गई है। तो यूपीआई की जो वृद्धि दर है दोस्तों वो यहाँ पर देखा जाए तो 147% बढ़ी है यूपीआई की। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पेज है। अगर हम लोग सत्रह लाख चालीस हजार करोड़ की बात ना करें इस महीने के, या फिर ग्यारह लाख चौदह हजार करोड़ की ना बात करें, तो भी देखो ये पूरे साल का रिपोर्ट बता रहा है, ये पूरे साल का रिपोर्ट बता रहा है कि यूपीआई ट्रांजैक्शन जो है वो एक सौ उनतालीस लाख करोड़ का हुआ है। कितने का हुआ है भैया? एक सौ उनतालीस लाख करोड़ का हुआ है, 139 लाख करोड़ रुपए का हुआ है। इसमें 168% की ग्रोथ है। और अगर नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस की बात करें तो 8,375 करोड़ रुपए का हुआ है, जो कि 147% की ग्रोथ है। और ये जो है कंपैरिजन किस ईयर से किया जा रहा है, कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है किस ईयर से कंपेयर किया जा रहा है, 2017-18 से। ठीक है, क्लियर। ये यूपीआई का पूरे साल का अचीवमेंट है दोस्तों, ये याद रखिएगा, ओके। और दुनिया में सबसे ज्यादा अभी इंडिया में भी देखो तो 62% यूपीआई से हो रहा है। टोटल डिजिटल ट्रांजैक्शन का 62% जो है यूपीआई के थ्रू हो रहा है, और उसमें भी यूपीआई में सबसे ज्यादा फोन पे करा रहा है। इसी की वजह से जो नोट की जो प्रचलन है, जो करेंसी की जो वो है डिमांड है, वो 9.9% घट गई है। 9.9% थी आपकी 2021-22 में, अभी 2022-23 में 7.8% हो गई है। यानी नोटों की डिमांड कम हो रही है, लोग एटीएम मशीन पे जाने के जगह ही फोन पे गूगल पे मार दे रहे हैं। देखो जहाँ आलसी लोग रहेंगे वहीं पे ये, ये सब चीजें आगे बढ़ेंगी, इसीलिए इंडिया इसमें टॉप पर है। आईएमएफ के अनुसार दोस्तों कौन एटीएम जाए, कौन कैश निकाले, चार एटीएम में तो कैश ही नहीं रहता है। दोस्तों आईएमएफ के अनुसार भारत की जो जीडीपी है वो दुनिया में कितना योगदान दे रही है, भारत जो कितना प्रोड्यूस कर रहा है दुनिया का, तो दुनिया का 16% भारत प्रोड्यूस कर रहा है दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है। जब अकबर थे तो करीब बहुत ही 23 या 27% था मुगलों के जमाने, अकबर के समय में एक पीक आया था, उसके बाद तो औरंगजेब पूरा ले बीते, फिर उसके बाद जो है राजपूत किनारे हटते गए, हिंदू इनसे किनारे हटते गए, अकबरों ने अकबर ने सबको जोड़ा था।
हिंदुओं को, राजपूतों को, सबको। उसके बाद फिर अंग्रेज तो पूरा ही चौपट किए, तो इन्होंने तो ड्रेन थ्योरी लगा दी, इंडिया से रॉ मटेरियल ले जाओ अपने यहाँ पे बनाओ। ये अंग्रेजों ने तो अपने यहाँ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन किया इंग्लैंड में। तो उस समय जब आजाद हुए हम तो जीडीपी में कंट्रीब्यूशन एक दो परसेंट का रह गया था, बस एक दो परसेंट हम दुनिया के प्रोडक्शन का करते थे, क्योंकि हमारे यहाँ से तो रॉ मटेरियल जहाज में भर के ये सब ले जाते थे, इंग्लिश मिल में अंग्रेज वहां पे बनाते थे। किसी अर्थशास्त्री ने कहा था कि एक स्पंज की तरह ब्रिटिश इकोनॉमी काम करती है, जो गंगा नदी के किनारे से सोखती है और यहाँ पे टेम्स नदी के किनारे ले आके निचोड़ देती है। आज 16% हम लोग जो है कंट्रीब्यूट कर पा रहे हैं दुनिया के प्रोडक्शन में। ये हम फिर से दोस्तों अपने जो है सोने की चिड़िया वाले जो है फेज में अगर ऐसे ही चलते रहे तो पहुंच जाएंगे। हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, स्टैंडर्ड एंड पुअर के अनुसार हम 2030 तक पहुंच जाएंगे, एसबीआई के अनुसार 2027 तक हम थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे, 2047 तक हम विकसित भारत संकल्प ले रहे हैं, डेवलप्ड इकोनॉमी। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और रियल टाइम पेमेंट में तो हम लोग भाई साहब नंबर वन पे हैं। लॉजिस्टिक और इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने मजबूत धक्का अर्थव्यवस्था को जो है वैश्विक प्रतिकूलताओं से पार दिला सकता है। धक्का क्या है दोस्तों, जैसे कि गति शक्ति इन्वेस्टमेंट में हमने सौ लाख करोड़ रुपए डाल दिए, तो सौ लाख करोड़ रुपए डाल देना ये धक्का है, ये इकोनॉमिक का टर्म है दोस्तों। धक्का से हम किसी इकोनॉमी को बूस्ट करते हैं, स्ट्रॉन्ग पुश, धक्का अर्थव्यवस्था। दोस्तों किसी बीमा कंपनी ने बीमा धारक और उनके परिवारों को वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए व्यापक सुविधाओं के साथ अल्फा वेल्थ योजना लॉन्च करी है। अल्फा वेल्थ, अल्फा वेल्थ प्लान किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये केनरा एचएसबीसी लाइफ इंश्योरेंस ने लॉन्च किया है। 2047 इंश्योरेंस फॉर ऑल, बिल्कुल सही बात है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ये तो हो गया, अब बैंक ऑफ इंडिया नारी शक्ति ये भी हो गया, फर्स्ट स्वाइप भी हो गया, सेबी भी हो गया, फेडरल बैंक भी हो गया, ठीक है, सब चीज तो हो गया। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने दोस्तों किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ बैंक का इंश्योरेंस टाई अप किया है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ किया है। ठीक है, ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस का टाई अप हुआ है।
दोस्तों अभी एसबीआई ने जर्मनी के केएफडब्ल्यू बैंक के साथ सोलर प्रोजेक्ट को लेकर के 70 मिलियन यूरो का लेटर ऑफ क्रेडिट साइन किया है। रिलायंस इंडस्ट्री ये तो हो गया। इंटेलेक्ट ने दोस्तों इंडियन बैंक के साथ 80 करोड़ की डील की है। यूग्रो कैपिटल ने लघु उद्योग भारती के साथ टाई अप किया है एमएसएमई को एम्पावर करने के लिए। यूनियन बैंक ने कोलेबोरेट किया है एक्सेंचर के साथ, एक्सेंचर के साथ। ठीक है, बात समझ में आ रही है? Okay. Kotak school of sustainability को लॉन्च करने के लिए किस आईआईटी ने कोटक महिंद्रा बैंक के साथ काम किया है? तो आईआईटी कानपुर दोस्तों यहाँ पे कोटक स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी को लॉन्च करने के लिए आपस में टाई अप कर रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक के मालिक का नाम है उदय कोटक। कोटक महिंद्रा बैंक के हेड अशोक वासवानी जी हैं, जो कि एक जनवरी से बनेंगे। अभी तो शायद दीपक गुप्ता जी ही रहेंगे। ओके, क्लियर है। आईटी कानपुर ने डीएमई ट्रैक्टर लॉन्च किया, कृत्रिम बारिश कराई, ब्लॉकचेन वाला भारत का पहला सर्टिफिकेट भी बांटा, डिग्री भी बांटी। आईटी कानपुर आजकल बहुत न्यूज में चल रहा है। दोस्तों अगर कुछ टाई अप की बात करें तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ ने उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ टाई अप किया। ये सब तो हम लोग पढ़ चुके हैं, कुछ भी नया इसमें नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों भारतीय, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया दोस्तों अचानक से, इसको आप लोग जो है कि कैमरामैन फोकस करो। पिछले वर्ष से मार्च 2023 तक भारतीय बैंकों में लावारिस जमा में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? तो दोस्तों जो अनक्लेम्ड डिपॉजिट की बात हम लोग कर रहे थे कि 10 साल से ऊपर अगर अनक्लेम्ड हो गया तो फिर डी फंड में पैसा चला जाता है, उद्गम पोर्टल बनाया गया, 100 डेज 100 पेमेंट अभियान चलाया गया, तो आखिर अनक्लेम्ड डिपॉजिट कितना है ये बताइए। ठीक है, तो दोस्तों जो है यहाँ पे अगर देखा जाए तो 28 परसेंट, 28 परसेंट जो है ग्रोथ हुई है। कितना? 28% एनुअल इंक्रीज हुआ है। ओके, 28% एनुअल इंक्रीज है अनक्लेम्ड डिपॉजिट में। ओके, अनक्लेम्ड डिपॉजिट कब होता है? 10 साल के बाद होता है। कितना हो गया अनक्लेम्ड डिपॉजिट? 42,272 करोड़ रुपए अनक्लेम्ड डिपॉजिट हो गए हैं। ठीक है, ओके, जिसमें से पिछले साल कितना था? 32,924 करोड़ था। छोड़ दो उसको, कंफ्यूज हो जाओगे। अब इसके बाद जो है, जो डेटा खाली हमें लेना है इस साल का लेना है, बारह सरकारी बैंकों का पिछले साल हम लोग ने पढ़ा था, कितना पढ़ा था? करीब पैंतीस हजार बारह करोड़ रुपए पढ़ा था ना। अभी देखो अपडेट हो गया, पैंतीस हजार बारह करोड़ को अपडेट कर दिया है छत्तीस हजार एक सौ पचासी। That means total is the forty two thousand two hundred seventy two crore rupees and the only public sector bank का thirty six thousand one hundred eighty five crore rupees. अब बचा जो इसमें से बयालीस में से छत्तीस घटा दोगे तो सिक्स थाउजेंड करोड़, एटी सेवन मान लो तो छह सात आठ, तो ये प्राइवेट बैंकों का। प्राइवेट बैंक कितने हैं? इक्कीस प्राइवेट बैंक है। सरकारी बैंक कितने हैं? बारह सरकारी बैंक है। इसके बाद दोस्तों जो है दस साल से ज्यादा अगर हो जाता है तो अनक्लेम्ड अकाउंट हो जाता है, और दो साल से ज्यादा होता है तो इनऑपरेटिव और डॉर्मेंट होता है। दो साल के बाद तो आप केवाईसी करके पैसे निकाल सकते हैं, लेकिन दस साल के बाद तो निकाल भी नहीं सकते। अब तो वो सारे बैंकों को ये पैसा आरबीआई को देना होगा। आरबीआई के किस फंड में देना होगा? डी फंड में देना होगा, depositors education and awareness fund में देना होगा। ठीक है, यहां से क्वेश्चन जरूर आएगा, जरूर आएगा, जरूर आएगा, चाहे उद्गम पूछ ले, चाहे हंड्रेड डेज हंड्रेड पेमेंट पूछ ले, चाहे डीफ का फुल फॉर्म पूछ ले, कुछ भी पूछेगा इस पेज से क्वेश्चन बिना दिए आपका एग्जाम नहीं कंप्लीट होगा। As per the RBI direction bank, अच्छा जब ऐसा कंफर्म हो जाए कि 110% क्वेश्चन यहां से आना तो उसको और डिटेल में पढ़ा जाता है, फिर उसके बारे में और जानकारियां जुटाई जाती हैं। बात समझ में आ रही है? तो RBI direction bank have been advised, ये हो गया इनएक्टिव। इनएक्टिव और ऑपरेटिव कब होता है भैया? इनएक्टिव और ऑपरेटिव, डॉर्मेंट, ये सब दो साल के बाद होता है। अगर ये दो दस साल तक रह गया तब फिर जो है, अब इनके लीगल हेयर्स को खोजने की बात भी कही गई इसके लिए दोस्तों कि भाई नॉमिन नॉम, एक तो अभी बोला गया कि बैंकों से कि तुम लोग नॉमिनी जरूर डालो, बिना नॉमिनी के कोई अकाउंट खोलो ही मत, बाद में दिक्कत हो रही है, है ना। तो इसके लिए आप R B dot O R G dot in पे उद्गम पोर्टल बनाया गया। उद्गम का फुल फॉर्म है unclaimed deposit gateway to access information, ठीक है। अब इससे जो है जो लोग अपने अकाउंट देख लें, जो लावारिस वाले हैं उससे जाकर के देख लें। उसके बाद दोस्तों बात करें further RBI has launched campaign, एक कैंपेन लॉन्च किया था, बोला था भैया ये जो पैसा है डी फंड में डालने के पहले बहुत ज्यादा अमाउंट है ना, आप पहले उनको खोज लो यार जो टॉप अकाउंट होल्डर है। अब ये वाला जो पैरा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि हंड्रेड डेज हंड्रेड पेमेंट के बारे में क्लैरिटी आपको जल्दी नहीं मिलेगी कहीं पे। हंड्रेड डेज हंड्रेड पेमेंट की क्लैरिटी आपको यहां मिलेगी। For banks to trace and settle top hundred unclaimed deposit. आप हंड्रेड डेज हंड्रेड पेमेंट तो जानते होगे, इसकी डिटेल सुनो। Top hundred unclaimed deposit, unclaimed deposit जो बड़े बड़े अकाउंट है टॉप हंड्रेड, हर बैंक के, ईच बैंक ईच डिस्ट्रिक्ट, हर जिले के हर बैंक के टॉप हंड्रेड जो अनक्लेम्ड अकाउंट है उसके वारिसों का पता लगाइए। हर जिले, हर जिले, हर जिले, हर जिले।
हर डिस्ट्रिक्ट में 100 डेज के टाइम फ्रेम में, 100 डेज के टाइम फ्रेम में 100 डेज भी है और 100 टॉप अकाउंट भी है और ईच डिस्ट्रिक्ट है, ईच बैंक है। ये चीज कहीं ना कहीं स्टेटमेंट बेस्ड आपके आ सकते हैं। टाइमिंग नोट करिए, कैमरामैन फोकस करो, 1 जून 2023 से लेके सितंबर 8 2023 तक, 1 जून 2023 से लेके सितंबर 8 सितंबर, यानी 1 जून जो हम लोग वर्ल्ड मिल्क डे मनाते हैं ना, उसी दिन मनाते हैं ना, पेरेंट्स डे भी मनाते हैं। 1 जून को वो योजना भी शुरू हुई थी, पीएम स्वनिधि योजना, तो तब से लेके 8 सितंबर, 8 सितंबर को कौन सा डे मनाते हैं? साक्षरता दिवस मनाते हैं। ओके, क्लियर है? चलो अब सवाल उठता है कि भाई इस कैंपेन का अंत क्या हुआ, उपलब्धि क्या हुई? इस कैंपेन की उपलब्धि 31 बैंकों ने जो है पैसा जो है वापस किया 1432 करोड़ रुपए का। इस कैंपेन में 1432 करोड़ रुपए के वारिस मिल गए, 1432 करोड़ रुपए के वारिस मिल गए। 31 बैंकों ने ये अभियान चलाया। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार ने दोस्तों सोवरेन गोल्ड बॉन्ड के लिए जो है कि अभी लॉन्च करा है। ये कितने रुपए पर ग्राम से लॉन्च करा है? 6149 रुपीस पर ग्राम ग्राम। इसमें दोस्तों गोल्ड का सर्टिफिकेट मिलता है, गोल्ड नहीं मिलता, एडिशनल 2.5% का ब्याज भी मिलता है। यहाँ पे दोस्तों investor opting for online application and utilising digital payment mode will benefit from 50 rupees discount per gram. पचास रुपए का डिस्काउंट मिलेगा डिजिटल ट्रांजैक्शन करने पर। दोस्तों इसमें जो है गोल्ड बॉन्ड में होता क्या है कि अगर आप जो है investor can make payment through cash up to twenty thousand. Cash के थ्रू तो दोस्तों बस ट्वेंटी थाउजेंड का ही है, चाहे इलेक्टोरल बॉन्ड हो, चाहे सोवरेन गोल्ड बॉन्ड हो, चाहे दो हजार का नोट बदलना हो तो वो भी बीस हजार तक के ही बदले जा सकते हैं, है ना। ढाई परसेंट का इंटरेस्ट रेट भी मिल रहा है। दोस्तों अगर जो है मिनिमम एक ग्राम आप ले सकते हैं, मैक्सिमम चार केजी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप कोई इंस्टीट्यूशन है तो आप बीस केजी तक आप मैक्सिमम ले सकते हैं, ठीक है। नवंबर 2015 में ये योजना शुरू हुई थी, 18 दिसंबर से 22 दिसंबर तक ये अभी जो है इशू किया गया है श्रृंखला थ्री को।
दोस्तों Aditya Birla Sun Life insurance ने किस बैंक के साथ टाई अप किया है? तो यहाँ आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने टाई अप किया है Aditya Birla Sun Life insurance के साथ। इनका इंश्योरेंस उनके ब्रांच में बिकेगा, इसे बैंक का इंश्योरेंस टाई अप कहते हैं। दोस्तों यूग्रो कैपिटल ने डच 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 मतलब डच किस देश को कहते हैं बचाओ? डच, अभी डच प्राइम मिनिस्टर भी कोई बना था। Dutch entrepreneurial development bank FMO से रुपए मूल्य वाले नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के माध्यम से कितने रुपए जुटाए हैं? तो दोस्तों जो है 250 करोड़ रुपए यूग्रो कैपिटल ने जुटाए हैं। यूग्रो कैपिटल के संस्थापक और एमडी कौन है? सचिंद्र नाथ जी हैं। नीदरलैंड, बिल्कुल सही जवाब है, डच का मतलब नीदरलैंड। किस बैंक और एचडीएफसी लाइफ ने दोस्तों कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट किया है? कॉर्पोरेट एजेंट बना है दोस्तों, कौन बना है? करुण वैश्य बैंक बना है। करुण वैश्य बैंक में एसबीआई म्यूचुअल फंड ने अभी 9.9% की हिस्सेदारी भी ली है। दोस्तों अब आपके सामने क्वेश्चन है आ, कि कॉर्पोरेट एजेंट कितनी कंपनियों का इंश्योरेंस बेच सकता है? कॉर्पोरेट एजेंसी में कित, एक जो है बैंक कितनी लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों के साथ टाई अप कर सकता है कॉर्पोरेट एजेंसी एग्रीमेंट में? करुण वैश्य बैंक दोस्तों केरल में है और बी रमेश बाबू इसके हेड हैं। बताइएगा दोस्तों। दोस्तों इंडस इंड बैंक ने इंडस सॉलिटेयर प्रोग्राम शुरू किया है। डायमंड इंडस्ट्री के लिए सावधानी पूर्वक तैयार की गई एक सामुदायिक बैंकिंग पहल है। इंडस इंड बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो ये दोस्तों 1994 में। हमें लग रहा है अभी जो डायमंड सिटी सूरत में जो दुनिया की सबसे बड़ी ऑफिस कॉर्पोरेट बिल्डिंग बनी है सूरत में डायमंड व्यापारियों के लिए diamond Surat diamond bourse building, उसी में ये बैंकिंग हमें लग रहा है शुरू की जा रही होगी। सॉलिटेयर डायमंड के वो उनको कहते भी, कट को कहते भी होंगे, है ना? सॉलिटेयर उसी को कहते हैं ना। तो देखिए सूरत में ही ये दोस्तों शुरू किया जा रहा है क्यूरेटेड बैंकिंग कार्यक्रम।
इंडस इंड बैंक ने दोस्तों इंडी ऐप लॉन्च किया था। इंडस इंड बैंक के हेड है Sumant Kathpalia. Indus app store दोस्तों किसने लॉन्च किया था? इसके जो फाउंडर हैं एसपी हिंदुजा हैं, इन्हीं के अशोक लेलैंड ट्रक भी आती है जो आर्मी को सप्लाई करते हैं, इलेक्ट्रिक बसेज और ट्रक बना करके तमिलनाडु को दे रहे हैं 500 से ज्यादा buses. We makes you feel richer. Reliance General Insurance ने दोस्तों जो है अभी एक Reliance health global policy launch की है। रिलायंस जनरल इंश्योरेंस के हेड कौन है? तो ये है Rakesh Jain ji. General insurance company दोस्तों भारत में कितनी है सरकारी, बताइए भारत में कौन कौन सी सरकारी जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हैं? अब उनका नाम लिख दो बस, ज्यादा कुछ नहीं चाहते मैं आप लोगों से। दोस्तों इकरा ने भारत की जीडीपी फोरकास्ट का अनुमान क्या लगाया है? 6.5%। इकरा जो है छह क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों में से एक है। छह क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों का भी नाम लिख दो तुम लोग, मजा ही आ जाएगा। डीएन मिश्रा कह रहे हैं सर उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि आरबीआई कितनी कंपनी को सोवरेन गोल्ड बेच सकता है? आप बताइए कितने लोगों का आप खाता खोल लेंगे बैंक में जब पहुंचेंगे तो, या एक जनरल स्टोर वाला कितने लोगों को पार्ले जी दे सकता है? ऐसे क्वेश्चन का क्या जवाब होगा दोस्तों? भारत सरकार ने 82 किलोमीटर लंबे Delhi Meerut regional rapid transit system corridor के निर्माण के लिए 37 बिलियन जापानी येन जो है 250 मिलियन डॉलर जो है किस संगठन से दोस्तों लिए हैं? मैंने पूछा कितनी जीआईसी कंपनियां सरकारी, तो अमित राजपूत लिख रहे 33 जीआईसी कंपनियां। अभी ये क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में, सरकारी कितनी जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हैं, ऑड वन हटाना था उसमें से। जापान की मदद से दोस्तों ये दिल्ली मेरठ वाला रीजनल रैपिड वाला जो नमो भारत ट्रेन है वो भी बन रहा है, और जापान की मदद से अहमदाबाद मुंबई वाला जो बुलेट ट्रेन है वो भी बन रहा है।
तो ये ये शायद एशियन डेवलपमेंट बैंक पैसा दे रहा है। ये कौन दे रहा है? एशियन डेवलपमेंट बैंक दे रहा है, येन में दे रहा है, जापानी रुपए में दे रहा है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेड हमेशा एक जापानी ही होता है, ऐसा मैंने कहीं पढ़ा था। मैंने आज तक कभी कोई नॉन जापानी को एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेड देखा नहीं है। कितनी जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हैं दोस्तों, कौन बताएगा? जनरल इंश्योरेंस कंपनी कौन कौन सी हैं? एक तो जीआईसी हो गया, ठीक है, एक एग्रीकल्चर इंश्योरेंस हो गया, एक ईसीजीसी हो गया, एक यूनाइटेड इंश्योरेंस हो गया, एक ओरिएंटल इंश्योरेंस हो गया, एक न्यू इंडिया इंश्योरेंस हो गया और एक नेशनल इंश्योरेंस हो गया। सात जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हैं। रट लो, रट लो चाचा, ओ चाचा रट लो इसको। सात जनरल इंश्योरेंस सरकारी है, लाइफ इंश्योरेंस केवल एक सरकारी है। ये क्वेश्चन ऑड वन आउट में पूछता है, जिसमें से प्योर जनरल इंश्योरेंस कंपनियां ये चारों हैं, जो कि कभी 2000 सन ईयर 2002 तक जीआईसी का पार्ट हुआ करते थे, जीआईसी की सब्सिडियरी हुआ करते थे। बाद में ये इनसे इंडिपेंडेंट किए गए। अब इनकी ओनर सरकार है, भारत सरकार है। ये भी पूछा था कि इसकी ओनर कौन है। एग्रीकल्चर इंश्योरेंस और ईसीजीसी ये स्पेशल इंश्योरेंस कंपनियां हैं। जैसे बैंकों में भी जो है स्पेशल बैंक आते हैं ना, स्पेशलाइज्ड बैंक, नाबार्ड केवल एग्रीकल्चर को देखेगा, एग्जिम केवल एक्सपोर्ट को देखेगा, एनएचबी केवल हाउसिंग को देखेगा, नेफेड केवल बिग प्रोजेक्ट्स को देखेगा। वैसे ही ये दोनों भी, ये केवल एग्रीकल्चर इंश्योरेंस को देख रहा है। अब इसका पूरा नाम मुझे याद नहीं आ रहा, एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कुछ करके है। ये ECGC export credit guarantee corporation, ये आपका एक्सपोर्ट वाले इंश्योरेंस को देखता है। और ये जो है बाद में ये एक री इंश्योरेंस कंपनी बन गया। जब 1972 में करीब 106 कंपनियों को मर्ज किया गया था, तो छह तो चार कंपनियां बनाई गई थी और उसी समय जीआईसी को फॉर्म किया गया था, क्योंकि आईआरडीए तो था नहीं, तो इन चारों के ऊपर बैठा दिया गया था। इन चारों की सब्सिडियरी, इन चारों की सब्सिडियरी जीआईसी की सब्सिडियरी बना दिया था इन चारों को। बाद में इंडिपेंडेंट किया गया, इसका काम री इंश्योरेंस का हो गया। अभी दोस्तों फॉरेन री इंश्योरेंस कंपनियों की मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट कम की गई है। ये क्वेश्चन आपके SBI PO में आया था, मैंने एक दिन पहले ही पढ़ाया था, मैंने एक दिन पहले ही पढ़ाया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेड है मसत्सुगु असाकावा। अब मसत्सुगु असाकावा का नाम इतने दिन सुन लिए हो कि इंडियन लगने लगा क्या है? मसत्सुगु यहाँ आवा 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 बैठा आवा। भारतीय नौसेना ने प्रौद्योगिकी विकास, नवीन समाधान और संयुक्त अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देने के लिए किस आईआईटी के साथ टाई अप किया है? तो इंडियन नेवी का टाई अप दोस्तों आईआईटी कानपुर के साथ हुआ है। आईआईटी कानपुर बहुत न्यूज में रह रहा है, ठीक है, क्लियर है दोस्तों। कुछ आईआईटीज जो भी न्यूज में है, जैसे आईआईटी दिल्ली ने दुबई में ऑफिस खोल दिया, आईआईटी मद्रास ने तंजानिया जांजीबार में खोल दिया, कैस्पर स्काई ने आईआईटी दिल्ली के साथ टाई अप कर लिया, एयरबस ने आईआईटी कानपुर के साथ टाई अप किया है, आईआईटी गुवाहाटी ने Indian Council of World Affair के साथ टाई अप किया है, और आईआईटी गुवाहाटी ने AI based model knee x-ray develop किया है उसके रिसर्चर्स ने। तुम लोग मसत्सुगु असाकावा को जो है कि अमिताभ का भाई तो नहीं समझ रहे हो दोस्तों। भारत सरकार ने भारत में औद्योगिक गलियारे के विकास का समर्थन करने के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक से कितने लोन पर समझौते किए, कितने रुपए के लोन पर? तो 250 मिलियन यूएस डॉलर पर समझौते किए हैं। यहाँ पे 11 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बात कही जा रही है कि उसके डेवलपमेंट में काम होगा। ये तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं दोस्तों, किसके साथ किसके किस चीज के लिए लोन हुआ है। तमिलनाडु में सोलर पावर प्लांट के लिए 120 करोड़ रुपए दिए गए हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक और फोर्थ पार्टनर एनर्जी को।
दोस्तों किस बैंक में ने देश में सोलर प्रोजेक्ट को बढ़ावा देने के लिए जर्मनी के KfW, ये तो हम लोग पढ़ चुके हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 630 करोड़ रुपए की लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किए हैं। सेवेंट जर्मनी के KfW भी आजकल बहुत न्यूज में है। यूनियन बैंक ने दोस्तों एक्सेंचर के साथ टाई अप किया है, एक्सेंचर के साथ, और एक्सेंचर एक सॉफ्टवेयर कंपनी है। ओके, क्लियर है। और भी चुअरीज पे आते हैं दोस्तों। रविंद्र बेर्डे का हाल ही में 78 आयु में ईयर की आयु में निधन हो गया। वो कौन थे? तो वो दोस्तों एक एक्टर थे। कौन थे? एक एक्टर थे। 80 वर्ष के दोस्तों जो है 86 ईयर के शेख नवाफ अल अहमद अल सबह का भी निधन हो गया। ये कुवैत के शासक थे, कुवैत के शासक थे दोस्तों, इनका निधन हो गया। अब इनके बेटे जो है वहां पे नया अमीर उनको घोषित कर दिया गया है, कुवैत के युवराज Sheikh Meshal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah. Sheikh Meshal, Meshal से याद आया मुशाल मलिक, मुशाल मलिक याद आया। किस इंश्योरेंस कंपनी को दोस्तों ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी द्वारा नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया? तो ये रिलायंस निप्पॉन लाइफ इंश्योरेंस को दिया गया। निप्पॉन लाइफ जो कंपनी है दोस्तों वो दुनिया की थर्ड सबसे बड़ी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, जापान की कंपनी है। उसके बाद चौथे नंबर पे एलआईसी आती है, एलआईसी आती है दोस्तों। 503 बिलियन की जो है कि वेल्थ एसेट्स है दोस्तों एलआईसी का। और सबसे पहले नंबर पे आती है आपकी जर्मनी की एलियांज कंपनी, उसका 700 कुछ का है। और उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें दूसरे नंबर पे सीएलआई आती है जो चाइना की लाइफ इंश्योरेंस है, तीसरे पे निप्पॉन लाइफ इंश्योरेंस जापान वाली, चौथे पे अपनी एलआईसी आती है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, जिसने अभी सेकंड क्वार्टर का जो प्रॉफिट अर्न किया है वो 7,925 करोड़ का प्रॉफिट अर्न किया है दोस्तों। पिछले साल का नेट प्रॉफिट इसका 15,952 करोड़ का रहा है।
तो दोस्तों अमेरिका की मेट लाइफ और अमेरिका की प्रूडेंशियल जैसी कंपनियों से भी ऊपर एलआईसी का स्थान है चौथे नंबर पे। जर्मनी के एलियांस, चाइना के सीएलआई और जापान के निपोन से ये पीछे रह गया। 503.07 बिलियन डॉलर इसका रिजर्व है। एलियांस का है 750 बिलियन यूएस डॉलर, इसका है 500 बिलियन डॉलर, यानी 250 बिलियन का अंतर है दोनों में, 500 750, 500 750। ओके, क्लियर है। Standard and Poor Global recently came out with a list of world 50 largest life insurance. ये स्टैंडर्ड एंड पुअर की दोस्तों ये लिस्ट है, ये भी याद रखिएगा। स्टैंडर्ड एंड पुअर ने ही बोला है भारत को कि 2030 तक दोस्तों तीसरी इकोनॉमी बन जाएगा। दोस्तों एक बहुत तगड़ी बात बताने जा रहा हूं, किसी को बताना मत। सेंसेक्स के आगे जब भी तुम देखते हो तो स्टैंडर्ड एंड पुअर भी लिखा होता होगा। जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो इंडेक्स है जो कि सत्तर हजार इकहत्तर हजार पार कर गया, उसके आगे एस एन पी भी लिखा होता होगा। इन दोनों के टाई अप से वो इंडेक्स चल रहा है। ये बात मैं जो खाली तुम लोग को बता रहा हूँ क्योंकि तुम लोग मेरे खास हो एकदम बहुत ज्यादा। दोस्तों न्यू जर्सी में आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता में मिस इंडिया यूएसए का ताज किसे पहनाया गया? तो ये रिजुल मैनी को पहनाया गया, रिजुल मैनी को पहनाया गया, ठीक है, okay. Sneha Nambiar Mrs India USA बनी है और सलोनी रामामोहन जो है वो मिस टीन इंडिया यूएसए बनी है। इसका मतलब है ये सब अमेरिका में रहने वाली लड़कियां हैं, भारतीय मूल की लड़कियां हैं, अमेरिका में रहने वाली। दोस्तों बिपिन चंद्रा को चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड दिया जाता है। Indira Gandhi peace prize Alu Abu award और डेनियल बेरेनबोइम को दिया गया। Telangana business award BBG foundation को दिया गया। कहीं इस बार एसएनपी वाला आ ही ना जाए। मजाक मजाक में मैं ऐसी बहुत सी बातें बोल देता हूँ जो एग्जाम में आ जाती है यार, पता नहीं मुझे तो अपने आप से ही डर लगने लगा है। Karamvir Chakra medal award iCONGO doctor Hemchandran Ravi Kumar को दोस्तों दिया गया। रेक्स करमवीर ग्लोबल फेलोशिप आईकोंगो, ये भी देखिए डॉक्टर हेमचंद्रन रवि कुमार को दिया गया। इंपॉर्टेंट डेज पे दोस्तों आ जाते हैं तो माइग्रेंट्स डे जो है वो 18 DECEMBER को मनाया जाता है। ओके, माइग्रेंट्स डे प्रवासियों का दिवस जो है 18 DECEMBER को मनाया जाता है।
माइनॉरिटी राइट्स डे भी 18 दिसंबर को ही मनाया जाता है, 18 दिसंबर को ही मनाया जाता है। माइनॉरिटी का इस बार का थीम क्या है दोस्तों? Celebrating diversity and inclusion. आज नेशनल हाउसिंग बैंक में क्या-क्या क्वेश्चन आया, कहां से क्वेश्चन आया, उसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं 12 बजे बताऊंगा आज आप लोग को दोपहर को। आज संडे है, आज GA ask question in NHB उसका इवेंट भी बन चुका है और लग चुका है। आप लोग 12 बजे आ जाइएगा संडे को, 12 बजे आज दोपहर को 12 बजे जीए क्वेश्चन आस्क हम लोग करेंगे। दोस्तों राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का हेड कौन है ये बताइए आप लोग। गोवा मुक्ति दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगाली यहां से गए थे दोस्तों। सबसे ज्यादा समय तक यहीं रहे थे, 451 साल यूरोपियन यहाँ पे रहे हैं। अंग्रेजों के जाने के बाद भी ये जाने को तैयार नहीं हुए थे दोस्तों। तो आपको बताना है कि इनको हटाने के लिए भारत में कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था इंडियन आर्मी के द्वारा। जो है यूट्यूब पे क्लास होगी 12 बजे, आज तो संडे है, आज कहाँ ऐप पे क्लास होती है। इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो ये दोस्तों 20 दिसंबर को मनाया जाता है। अमित राजपूत कह रहे शाम को होता तो सर और बढ़िया रहता, तो चलो शाम को कर लेंगे, उसमें क्या है, तुम लोग जब बोलो। लेकिन मुझे लगता है कि जीए क्वेश्चन आज जितना जल्दी हो जाए उतना जल्दी कर लेना चाहिए, ज़्यादा लेट नहीं करना चाहिए, ऐसी मेरी सोच है। शाम को करेंगे तो और तगड़ा करेंगे। संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से ये तो हो गया, करमवीर चक्र इनको मिला है भाई साहब को। अच्छा, ये परमवीर चक्र मत समझ लेना तो तुम लोग जो है परमवीर चक्र मत समझ लेना इसको। International anti corruption champion award दोस्तों निखिल डे को दिया गया। इटली का highest honour Kabir Bedi actor को दिया गया है। नियुक्तियों की बात करें दोस्तों, अब्दुल अब्दुल फतेह अल सीसी तीसरी बार इजिप्ट के राष्ट्रपति चुने गए। मिस्र की मुद्रा क्या है? तो ये है पाउंड, पाउंड स्टर्लिंग नहीं है, पाउंड है। ओके, ये तीसरी बार चुने गए। पिछली बार रिपब्लिक डे के चीफ गेस्ट ये थे, इस बार रिपब्लिक डे के चीफ गेस्ट होंगे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन।
ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इजिप्ट ने इस बार order of Nile award Modi ji को दिया है। इजिप्ट के अलावा ग्रीस ने भी सम्मान दिया है, फिजी ने भी दिया है, पापुआ न्यू गिनी ने भी दिया है, फ्रांस ने भी इनको सम्मान दिया है। मोदी जी को इस साल के सम्मान को मैं बता रहा हूं। सूरीनाम ने द्रौपदी मुर्मू जी को जो है सम्मान दिया। दोस्तों इस बार जो है सिंगापुर के जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं शनमुग रत्नम, वो भारतीय मूल के हैं, वो नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर हैं। अब प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो भी हो, मैं प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट में किस देश में प्राइम मिनिस्टर हेड होता है, किसी देश में प्रेसिडेंट हेड होता है, ठीक है। दोस्तों न्यूज़ पोर्टल, वेबसाइट और ऐप की ओर बढ़ते हैं आगे। शिक्षा मंत्रालय ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए साथी पोर्टल के लिए आईआईटी कानपुर के साथ टाई अप किया है। साथी में ई का मतलब क्या है? तो साथी का फुल फॉर्म है 45 दिन का क्रैश कोर्स है जे जेई वालों के लिए, इंजीनियरिंग वालों के लिए। Self assessment test and help for entrance exams, ये एग्जाम है दोस्तों, एग्जाम एग्जाम्स है, एग्जामिनेशन नहीं है, तो इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। आया मजा? कोई भी इसमें से सही नहीं है, एग्जामिनेशन भी सही नहीं है। देखिए फोटो में एग्जाम्स लिखा हुआ है, डिटेल में एग्जामिनेशन लिखा हुआ है, लेकिन फोटो को हम ज़्यादा मान्यता देंगे। अब आप लोग एक बार चेक कर लो तो एग्जाम है कि एग्जामिनेशन है, गूगल मारो, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट से देखना, एजुकेशन मिनिस्ट्री वाले से। निम्नलिखित में से किस डिजिटल पेमेंट स्टार्टअप ने पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में काम करने के लिए आरबीआई से अंतिम मंजूरी प्राप्त की? दोस्तों पेमेंट एग्रीगेटर पे प्रतिबंध लगाए गए थे, पेमेंट एग्रीगेटर पे प्रतिबंध लगाए गए थे, वो प्रतिबंध रेजर पे और कैश फ्री से हटाए गए। दोस्तों अब पेमेंट रेजर पे और कैश फ्री क्या कर सकेंगे बताइए? ये प्रतिबंध हटाने के बाद दोस्तों क्या कर सकेंगे? अरे तुम्हारे कल पढ़ने से क्या होता है, हम भी तो आज पढ़े हैं। तुम ये देखो ऑफिशियल पे क्या लिखा हुआ है। अरे मैंने क्या बताया था छोड़ो, मैं तो फोटो में देख के कंफ्यूज हो रहा, फोटो में एग्जाम्स लिखा है और उसमें एग्जामिनेशन लिखा है। तुम बस इतना देख के बताओ कि ऑफिशियल वेबसाइट पे क्या, नहीं देख के आओगे तो हम ही देख लेंगे।
इससे क्या होगा बताइए? ये जो प्रतिबंध हटाया गया है आरबीआई की तरफ से इन दोनों पेमेंट एग्रीगेटर, पेमेंट एग्रीगेटर कंपनियां भी आपसे एग्जाम में पूछता है कि कौन सी पेमेंट एग्रीगेटर कंपनियां हैं, कौन सी कार्ड पेमेंट नेटवर्क कंपनियां हैं, ये सब आपको याद होना चाहिए। बसंत कह रहे हैं कस्टमर ऐड कर सकता है। अमित राजपूत कह रहे हैं सर एग्जाम्स ही लिखा है, एग्जामिनेशन नहीं लिखा है। अमित राजपूत की बात पे अगर भरोसा करें तो एग्जाम्स फोटो में है तो वही सही होगा, ठीक है। बाकी जो है आप लोग का आंसर जो है यहाँ पे जो मैंने पूछा कि अब ये लोग पे प्रतिबंध हटा तो ये क्या कर सकते हैं, पेमेंट एग्रीगेटर ना कस्टमर को नहीं जोड़ता है। अब जैसे रेजर पे को प्रतिबंध लगाया गया था, वो तो रोज तुम लोग का गुरु मंत्र बैच में पेमेंट ले रहा था, कस्टमर को नहीं जोड़ता, ये मर्चेंट को जोड़ता है। जैसे कि ऐप के लिए किसी कंपनी को से जुड़ गया है ना, तो ये मर्चेंट को फैसिलिटी देता है ना डिजिटल पेमेंट के लिए, तो ये मर्चेंट को जोड़ेगा, कस्टमर को नहीं जोड़ेगा। मर्चेंट यानी दुकानदार को जोड़ेगा। इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया था कि कोई नया मर्चेंट को ये नहीं जोड़ सकता है। और दोस्तों अभी भी देखो नीचे एक सेकंड लास्ट लाइन में तो पेयू एक पेमेंट एग्रीगेटर कंपनी है, पेटीएम एक पेमेंट एग्रीगेटर कंपनी है, एक जस्ट पे जो है पेमेंट एग्रीगेटर कंपनी है। इन तीनों पे तो अभी भी प्रतिबंध लगा है। मर्चेंट का काम नहीं करता है जी, मर्चेंट के साथ टाई अप करता है। जैसे कि मान लो मैं मर्चेंट हूं, मैं गुरुमंत्र बैच बेच रहा हूं, मैं मर्चेंट हुआ, तुम कस्टमर हुए, तो तुमको जब गुरुमंत्र बैच लेना होता है तो बीच में रेजर पे तुमको पेमेंट का ऑप्शन देता है कि कार्ड से करना चाहते हैं कि फोन पे से करना चाहते हैं कि गूगल पे से करना चाहते हैं। तो मेरे और तुम्हारे बीच में जो मीडिएटर है वो पेमेंट एग्रीगेटर है। बात समझ में आ गई? तो मैं मर्चेंट हूं, तुम कस्टमर हो। रेल मंत्रालय की ओर से ईपीपीओ के माध्यम से पेंशन के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आरबीआई ने किस बैंक को अधिग्रहित किया है? तो दोस्तों जो है ये बंधन बैंक ने को अधिकृत किया गया है पेंशन के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, डिसबर्समेंट के लिए आरबीआई के द्वारा। बंधन बैंक नॉर्थ ईस्ट में कलकत्ता में हेडक्वार्टर वाला एकमात्र न्यू प्राइवेट बैंक है। ओके, बात समझ में आ रही है? पेमेंट एग्रीगेटर समझ गए। अकाउंट एग्रीगेटर कोई समझना चाहता है? अकाउंट एग्रीगेटर क्या होता है? क्योंकि अभी ऑड वन हटाने को दे देगा तब आप कंफ्यूज हो जाओगे। अभी पूछ लिया था कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन में कौन कौन से लोग इन्वॉल्व होते हैं, उसमें अकाउंट एग्रीगेटर ऑप्शन में था, उसको हटाना था, किनारे करना था। स्वप्निल कह रहे हैं नहीं sir, help of for entrance examination लिखा हुआ है। अच्छा, आज तुम लोग को हम सर्च करना भी दिखाते हैं कि सर्च कैसे किया जाता है। चलो मैं सर्च करना दिखाता हूं तुम लोग को। सर्च करने में अब जैसे कंफ्यूजन है तुमको, एग्जाम है कि एग्जामिनेशन है, मुझे नहीं पता क्या है, तो मैं क्या करूंगा कि यहां पे लिखूंगा साथी एजुकेशन। अब यहां पे हमें मिल गया आईआईटी कानपुर। हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट देखिए, या पीआईबी दिख जाए तो और अच्छा है, पीआईबी मिल जाए तो और अच्छा। अब ये सब मत देखिए कि जेई बिजनेस क्या कह रहा है, हिंदुस्तान क्या कह रहा है, ये सब नहीं देखना है। पीआईबी खोला, पीआईबी सबसे बड़ी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो यहाँ एग्जामिनेशन दिख गया, तो एग्जाम्स नहीं होगा, एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। इसको क्रॉस वेरीफाई और कर ले, तो भैया पीआईबी देख लिया, अब आईआईटी कानपुर देख ले, जिसके साथ टाई अप हुआ है, जिसके साथ टाई अप हुआ है उसको देख लेते हैं। कहाँ गया जी इस, हाँ ये देखो एग्जाम्स लिखा है, ये एग्जाम्स लिखा है, तो तुम पीआईबी पे जाओगे, तुम पीआईबी पे ही जाओगे, सरकार के उस पे जाओगे, ठीक है। अब सीधे सारथी पे ही चले जाएं अगर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन पे, तो एग्जाम्स लिखा है, तो हम मुझे तो लग रहा है एग्जाम्स ही होगा। आईआईटी कानपुर ने भी एग्जाम्स बोला है, और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो साथी का वेबसाइट है ऑफिशियल, ये भी एग्जाम्स ही बोल रहा है। ये जो इसके एम जगदेश कुमार हैं, जो यूजीसी के हेड है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के, ये भी एग्जाम से ही बोल रहे हैं। एग्जाम्स बोलना आसान होगा, खैर इतना बहुत बड़ी इशू नहीं है, ठीक है।
चलो एब्रेविएशन है, एग्जाम्स एग्जामिनेशन ये सब नहीं पूछेगा, ठीक है, ओके। बड़ी दुविधा है, यही रात अंतिम यही रात भारी है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं भैया जल्दी से। अब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और साथ ही जब खुद ही बोल रहा है, देखो सबसे बड़ी बात तो उससे खुद से पूछो कि तुम बताओ तुम कौन हो, तो वहां पे साथी पोर्टल और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन तो एग्जाम से ही बोल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, किस एयरलाइंस ने एक ही कैलेंडर वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बनकर इतिहास रच दिया है? तो ये इंडिगो है, भारत की सबसे बड़ी कंपनी है सिविल एविएशन की, लेकिन इंटरनेशनल एविएशन की सबसे बड़ी कंपनी नहीं है, डोमेस्टिक की है। अभी 30 तारीख को अयोध्या में जो एयरपोर्ट इंटरनेशनल है उसकी पहली उड़ान भी यही उड़ेगा, है ना। ये 2006 में दोस्तों जो है आ, ये शुरू हुई थी। किस दो व्यक्तियों ने शुरू किया था ये भी क्वेश्चन आया था एग्जाम में। पीटर एल्बर्स इसके हेड हैं, जो आईएटीए में भी मेंबर चुने गए मॉन्ट्रियल कनाडा में। नहीं यार देखो, मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के अध्ययन के अनुसार 2018 से 2023 तक पांच वर्षों के दौरान कौन सी कंपनी सबसे बड़ी वेल्थ क्रिएटर थी? और इसमें सबसे बड़े चौंकाने वाली बात मालूम है क्या है कि टॉप टेन में एचडीएफसी बैंक नहीं है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी, भारत का सबसे बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन वाला बैंक, जिसमें एचडीएफसी एचडीएफसी बैंक में मर्ज हुआ तो दुनिया के टॉप सेवन में पहुंच गया, जो वो वेल्थ क्रिएशन में दोस्तों इस पिछले पांच साल में टॉप टेन में भी नहीं है वेल्थ क्रिएशन में, यानी पहले से अमीर है और अब कुछ वेल्थ क्रिएट नहीं कर रहा है, बल्कि आईसीआईसीआई बैंक इससे तेजी से आगे निकल रहा है। ये एचडीएफसी के लिए खतरे की घंटी है। टॉप टेन में देखो, पहले नंबर पे अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन में देखो रिलायंस रहता है, यहाँ पे भी है, टीसीएस रहता है मार्केट कैपिटलाइजेशन में, यहाँ भी है, लेकिन तीसरे नंबर में मार्केट कैपिटलाइजेशन में एचडीएफसी रहता है और आईसीआईसीआई पांचवें पे रहता है। यहाँ एचडीएफसी गायब है और आईसीआईसीआई तीसरे पे है। ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। भारत में डीएसआईबी कौन कौन है और भारत में डीएसआईआई कौन कौन है, डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंश्योरेंस कंपनी कौन कौन सी है बताइए। तो दोस्तों यहाँ पे ये टॉप फाइव कंपनी दे सकता है, तो इन्फोसिस, देखो तीन तो ऊपर की याद हो जाएंगे तुमको। इंफोसिस मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी चौथे नंबर पे, इसमें भी चौथे नंबर पे, ये भी याद हो जाएगा। हिंदुस्तान यूनिलीवर ऐसे भी मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी छठवें नंबर पे, एसबीआई सातवें पे, बजाज फाइनेंस आठवें पे है, अदानी इंटरप्राइजेस सातवें पे, एचसीएल दसवें पे। आपको बस भारती एयरटेल याद करना है पांचवें पे, बस आपको याद क्या करना है, भारती एयरटेल याद करना है पांचवें पे। आईसीआईसीआई बैंक तो आपको याद ही हो गया कि एचडीएफसी की जगह आईसीआईसीआई लिख लेना है। बाकी सब लोग अपनी अपनी पोजीशन पे बैठे ही हुए हैं। एसबीआई मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी सातवें पे बैठा है, पांच लाख करोड़ से ऊपर की संपत्ति के साथ, ठीक है, ओके। तो दोस्तों ये भी पूछा जा सकता है कि इस किस कितने साल के बीच में, पांच साल 2018 से 23 कितने रुपए की संपत्ति जोड़ी, ये भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों नौ लाख तिरसठ हजार आठ सौ करोड़ की संपत्ति जोड़ी, कितने की, नौ लाख तिरसठ हजार आठ सौ करोड़ रुपए की संपत्ति जोड़ी है, ठीक है, क्लियर है। प्रकृति मिश्रा कह रही सर कब तक चलेगी क्लास, बस मैं इसी क्वेश्चन का इंतजार कर रहा था मैं इतने देर से। कैप्री ग्लोबल, दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बहुत बड़ी बात है कि शेयर मार्केट में कहाँ निवेश करना चाहिए, इससे ये भी हमें पकड़ मिलेगी। देखिए low profile company Lloyd Metals has emerge the fastest wealth creator. इसकी ग्रोथ रेट क्या है, 79% है, 79% है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। अदानी इंटरप्राइजेस भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है, हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद भी बहुत तेजी से बढ़ा, 78% पांच साल में बढ़ा है। लेकिन उससे ज्यादा तेजी से कौन बढ़ा, लॉयड मेटल, ठीक है, बात समझ में आ रही है। Capri Global is most consistent wealth creator, यानी आप कैप्री ग्लोबल का भी शेयर ले सकते हैं। पांच साल में हाईएस्ट प्राइस जो है इसका रहा है 50%, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अदानी इंटरप्राइजेस के बारे में फिर से सुन लो, ninth biggest, second fastest and fifth most consistent, ठीक है, ओके ओके ओके।
अगर सरकारी बैंकों में देखा जाए तो दोस्तों एकमात्र सरकारी कंपनी कौन सी है? एसबीआई है, जो टॉप टेन में है। वैसे दो बैंक इस लिस्ट में है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का भी अच्छा ग्रोथ हुआ है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र और एसबीआई। अगर डिफेंस सेक्टर में देखा जाए तो भारत डायनेमिक लिमिटेड जो सब मिसाइल बनाता है, हैदराबाद वाला भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो तेजस बनाता है। अभी कौन सा विमान उड़ाया था मोदी जी ने? दोस्तों कूनो फॉरेस्ट फेस्टिवल जो है ये 17 DECEMBER से 21 DECEMBER के बीच में हुआ, ठीक है दोस्तों। बस ये न्यूज़पेपर वाला पढ़ा के आप लोग को छोड़ दूंगा, ठीक है, ओके, कोई बात नहीं। साक्षी मलिक जो है दोस्तों रेसलिंग से इस्तीफा दे दिया क्योंकि संजय सिंह को रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का हेड बना दिया गया है, जो कि बृजभूषण शरण सिंह से के खास आदमी है। केरल को दोस्तों most preferred state to work बोला गया है इंडिया स्किल रिपोर्ट के अनुसार। यूनेस्को का इंटीरियर जो है बेंगलुरु एयरपोर्ट, केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट का इंटीरियर इतना सुंदर है, इतना सुंदर है, इतना सुंदर है कि क्या बताएं कितना सुंदर है दोस्तों। World most beautiful, world most beautiful airport का अवार्ड इसको यूनेस्को के अवार्ड में मिला है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, okay. Garden city of Bangalore T terminal two. दोस्तों फ्रांस के साथ छह सबमरीन हो चुकी, वेला, वगीर, वक्सीर, कलवेरी, करंज, खंडेरी, मझगांव डॉक शिपबिल्डर बना रहा था। अब तीन और सबमरीन का ऑर्डर ले आ गए। छत्तीस राफेल जो है दोस्तों एयरफोर्स को दिला चुके हैं। छब्बीस राफेल एम, एम मतलब मेरी मरीन नेवी वाले को अब फिर से ये दिलाएंगे। तो ये डील भी दोस्तों जो है कि फ्रांस के साथ हुई है। मझगांव डॉक शिप बिल्डर का नाम याद रखिएगा, ओके। डब्ल्यू एच ओ ने दोस्तों सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा बनाए गए आर ट्वेंटी वन मलेरिया वैक्सीन को जो है दोस्तों यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, ओके, क्लियर है। एल आई सी दोस्तों जो है get times for minimum share holding compliance, तो दोस्तों जो है यहाँ पे बोला गया है, देखो अभी एल आई सी I P O लेके पहली बार आया, पब्लिक शेयर होल्डिंग पहली बार लेके आया। पब्लिक शेयर होल्डिंग जो है कि साढ़े तीन परसेंट जो है भारत सरकार ने अपनी हिस्सेदारी बेची थी, करीब इक्कीस हजार करोड़ का। पच्चीस percent minimum public share holding इसकी मार्केट में होनी चाहिए, मतलब इतना ये शेयर बेचेगी। दस साल का टाइम दिया गया है, मई दो हज़ार बत्तीस का, मई दो हज़ार बत्तीस का टाइम दिया गया है। इसका मतलब है मई दो हज़ार बाईस में आईपीओ आया था इसका, मई दो हज़ार बाईस में क्या आया था? ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलो तो दोस्तों यहाँ पे विनेश फोगट रो रही है, बजरंग पुनिया ने अपना पद्म पुरस्कार फुटपाथ पे रख दिया, साक्षी मलिक ने दोस्तों यहाँ जूता रख दिया और अपना जो है पहलवानी को इस्तीफा दे दिया, संन्यास ले लिया। और प्रियंका गांधी इनके घर पे पहुंची, अब इन लोग को टिकट मिलेगा कांग्रेस से, जो, जो इन्होंने काम किया सफलतापूर्वक किया, पिछले एक साल में इन्होंने सफलतापूर्वक जो कार्य किया, अब इनको टिकट 2024 वाला मिलेगा और इस इधर सब लोग ये लोग संन्यास ले लेंगे। और अब इन लोग का उम्र समय हो गया, अब ये लोग राजनीति में अपने, क्योंकि मनोहर लाल खट्टर की सरकार भी इस बार जो है जानी ही है, बहुत अच्छा काम तो कर नहीं रहे हरियाणा में। तो हरियाणा में कांग्रेस की सरकार आएगी तो ये लोग मंत्री भी बन सकते हैं, खेल मंत्री बन जाएंगे, फिर हरियाणा का ये लोग सब फेडरेशन ही बदल देंगे। इस तरीके से आदमी सिस्टम से ऊपर जाओ, सिस्टम को बदल दो। अरे बृजभूषण शरण सिंह को बदलना है तो बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर जाके बैठो। तो यही पावर का खेल होता है, पावर लो पहले अपने हाथ में। दोस्तों रिमिटेंस में इंडिया नंबर वन पे रहता है और नंबर वन पे रहेगा रेमिटेंस में, यानी इंडियन पूरी दुनिया से सबसे ज्यादा जो है भारत में पैसे भेजते हैं। इसमें भी सबसे ज्यादा जो है केरल के बाहर जो विदेश में रहते केरल वाले, वो सबसे ज्यादा पैसा भेजते हैं। तो इंडिया 125 बिलियन यूएस डॉलर के साथ रिमिटेंस में नंबर वन पे है। मैक्सिको दूसरे पे है, चाइना तीसरे पे, फिलीपींस चौथे पे, इजिप्ट पांचवें पे। ये दोस्तों देश आप लोग को याद रखना है, ठीक है। टॉप फाइव एफडीआई कंट्रीज की नाम बताइए, <clears throat> बताइए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं, बस आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा और आप लोग जीत जाएंगे आठ रुपये बहत्तर पैसे। इसके आगे की चीजें तो हम लोग मंथली वाले में पढ़ते ही रहेंगे। ओके चलिए, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बारह बजे मिलते हैं GA question ask in National Housing Bank. कल जो नेशनल हाउसिंग बैंक का पेपर है, बहुत अच्छा पेपर था, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें एनालाइज करेंगे, उसी में मिलते हैं बारह बजे। चलिए bye bye, take care, love you all, God bless you all.